दोस्तों नमस्कार, आप सभी तमाम दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों उनहत्तर हजार भर्ती के बारे में आइए हम आपको बताते हैं आज की लेटेस्ट खबर। दोस्तों अब तो आचार संहिता भी लागू हो चुकी है, तो अब जो वैक्सीनेटर सहायक और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थी इको गार्डन में लगातार धरना कर रहे हैं, दोस्तों उनके लिए अब क्या है और अब वो लोग क्या करेंगे, क्योंकि आचार संहिता में आप लोगों को पता होगा कि चुनाव होने वाले हैं और इसके वजह से धरना प्रदर्शन एक साथ बैठ के नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों अब उनहत्तर हज़ार भर्ती के जो छात्र छात्रा हैं वो क्या करेंगे उसके लिए और आज क्या हुआ इसमें उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को देने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम ये रिपोर्ट देखते हैं। अभी हम आप लोगों को पूरी जानकारी बता रहे हैं। उनहत्तर हज़ार भर्ती के तहत आरक्षित और विशेष आरक्षित वर्ग के लिए बुधवार को जारी अड़सठ सौ चयनितों की चौथी सूची से भी अभ्यर्थी संतुष्ट नहीं हुए। अभ्यर्थियों का दावा है कि ओबीसी वर्ग को 27 आरक्षण की जगह मात्र तीन दशमलव छियासी आरक्षण ही दिया गया। वहीं एससी वर्ग के अभ्यर्थियों को 21 की जगह मात्र सोलह दशमलव छः आरक्षण दिया गया, जो पूरी तरह से गलत है। दोस्तों मुख्य आप इसमें ये देख सकते हैं कि ये लोग विरोध क्यों कर रहे हैं। दोस्तों ओबीसी वर्ग को 27 प्रतिशत आरक्षण मिलना चाहिए था, लेकिन उनको अभी तक सिर्फ तीन दशमलव आठ छः परसेंट ही आरक्षण मिल पाया है। वहीं मैं आप लोगों को बता दूं कि यही सबसे बड़ी जो है वो है। और भारत सरकार ने इस भर्ती को मूल चयन सूची बनाकर जिले स्तर पर किया है, जिससे अभ्यर्थियों के मूल गुणांक, कैटेगरी एवं सब कैटेगरी आदि को छुपा लिया गया है, जो कि पूरी तरह से गलत है, क्योंकि हर भर्ती की एक मूल चयन सूची बनाई जाती है, लेकिन यहाँ इस भर्ती की मूल चयन सूची नहीं बनाई गई। इस भर्ती में गलत तरीके से चयन करने वाले अधिकारियों के खिलाफ गंभीर कार्रवाई की जाए। आरक्षण पीड़ित अभ्यर्थी जो का कहना है कि उन लोगों ने निर्णय लिया है कि अड़सठ हजार सीट पर घोटाला करने तथा गलत तरीके से चयन अभ्यर्थियों को बाहर किए जाने को लेकर सोमवार को इलाहाबाद हाई कोर्ट में याचिका भी दाखिल करेंगे। इस भर्ती प्रक्रिया में पूरी तरह से बेसिक शिक्षा अधिकारी के साथ साथ कई कर्मचारी जो है समस्याओं में आ सकते हैं। तो दोस्तों अब ये लोग कल रविवार है और सोमवार को ये लोग अड़सठ हजार सीटों को लेकर के जो घोटाला हुआ है इसमें ये लोग इलाहाबाद हाई कोर्ट में याचिका दायर करने जा रहे हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि शिक्षक भर्ती के अगर आप भी छात्र छात्रा हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के, तो आप इस चैनल से जुड़ जाएं, क्योंकि इस चैनल पर आपको डेली शिक्षक भर्ती की रिपोर्ट मिलेगी और आपके लिए वीडियो आते रहेंगे। तो मित्रों, आप चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ये सारी जानकारियाँ सबको मिल सकें और हम सभी लोग साथ में मिलकर लड़ाई लड़ सकें। मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।